हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम लोग डिस्कशन करेंगे डिप्लोमा ट्रेनी रिक्रूटमेंट 2023 जो 425 पोस्ट पर निकली है पावर ग्रिड में जेई की वैकेंसी, उस पर आज डिटेल हम लोग चर्चा करेंगे कि कौन सा जोन सबसे सेफ रहेगा, पिछली बार किस जोन की कट ऑफ सबसे कम गई थी, और इसको हम मैप के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे कि आपके लिए कौन सा जोन, कौन सा रीजन अच्छा रहेगा <clears throat> भरने के लिए। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं पिछली बार का कट ऑफ जो दो हज़ार बाईस बाईस में वैकेंसी आई थी उसका कट ऑफ देख लेते हैं प्रीवियस ईयर का जोन वाइज। तो ये जो <clears throat> देख रहे हैं एन आर वन का, एन आर वन का देखिए जो <clears throat> जनरल का कट ऑफ गया था एक सौ दस दशमलव दो पाँच गया था। ये जो है एक सौ सत्तर में है इतना नंबर। आप सभी जानते हैं पावर ग्रिड में जो क्वेश्चन आता है एक सौ सत्तर क्वेश्चन आता है, एक सौ बीस क्वेश्चन टेक्निकल का रहता है और पचास क्वेश्चन नॉन टेक का रहता है। और कोई भी क्वेश्चन यदि एक क्वेश्चन गलत करते हैं तो उसके लिए zero point two five marks negative करता है और सही उत्तर के लिए एक मार्क्स मिलता है। तो देखते हैं एन आर वन का आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर जनरल का एक सौ दस दशमलव दो पाँच गया था, ओ बी सी का एक सौ दस, एक सौ सात दशमलव पाँच गया था, ई डब्ल्यू एस का सेम है एक सौ सात दशमलव दो पाँच, एस सी का निन्यानवे दशमलव दो पाँच गया था, एस टी का सत्तर गया था। इसी टाइप से हम लोग देख सकते हैं एन आर टू में भी उसी टाइप से कट ऑफ यहाँ पर दिया गया है general, O B C, E W S, S C, S T. तो एन आर टू का सबसे कम कट ऑफ गया है सारा चीज़ में, जनरल का सबसे कम गया कट ऑफ, ओ बी सी का कम गया है कट ऑफ, ई डब्ल्यू एस का कम गया है कट ऑफ। और वैकेंसी भी एन आर टू में उतना ज़्यादा नहीं था, लेकिन एन आर वन में सबसे ज़्यादा वैकेंसी थी। इसके बाद में हम लोग देख सकते हैं एन आर थ्री का, एन आर थ्री का कट ऑफ यहाँ पर शो कर दिया गया है, देख सकते हैं आप सब। ये पिछला कट ऑफ है दो हज़ार बाईस में जो वैकेंसी आई थी उसका एक सौ सात नंबर कट ऑफ गया है किसका, जनरल का, ये ओ बी सी का है, फिर ई डब्ल्यू एस का है, एस सी का है, एस टी का है। और N R E R one जो पटना बोर्ड है वहाँ पर मतलब सबसे ज़्यादा कट ऑफ गया था एक सौ तेरह दशमलव दो पाँच और एक सौ बारह दशमलव दो पाँच, इसीलिए इसको हम रेड जोन में रखे हैं। पटना का कट ऑफ ऐसे भी बहुत ही ज़्यादा गया था पिछली बार की तुलना में, पिछला बार। और फिर <clears throat> उसी टाइप से हम लोग देख सकते हैं ई आर टू में जो एस टी का कट ऑफ है बहुत ही कम गया है, इसलिए इसको ग्रीन जोन में कर दिए हैं, ग्रीन जैसा। एस आर वन का कट ऑफ देख सकते हैं, जनरल ओ बी सी का यहाँ वैकेंसी नहीं था, ई डब्ल्यू एस, एस सी और एस टी। फिर उसके बाद उसी प्रकार से देखते हैं एस, एस आर टू का, एस आर टू का ओ बी सी का कट ऑफ एक सौ दो दशमलव सात पाँच गया था, एक सौ दो एक सौ दो दशमलव सात पाँच, सॉरी जनरल का एक सौ दो, ओ बी सी का गया था पंचानवे, मात्र पंचानवे नंबर पे ई डब्ल्यू एस का हो गया था एस आर टू में। और इससे भी कम गया है कट ऑफ, कुछ लोगों का वेटिंग क्लियर हुआ, बहुत सारा वेटिंग क्लियर हुआ है। आप मान के चलिए कि 425 वैकेंसी है तो 425 वैकेंसी नहीं है, इसको डबल कर दीजिए, 850 आपके लिए वैकेंसी है। क्योंकि जितना पावर ग्रिड रिजल्ट देता है उतना ही वेटिंग रखता है, जो कि धीरे धीरे एक साल में क्लियर करता है यदि कोई भी पावर ग्रिड छोड़ कर जाता है तो। <clears throat> अब आगे देखते हैं हम लोग डब्ल्यू आर टू का। डब्ल्यू आर टू जो रीजन है वो गुजरात, बड़ोदरा और मध्य प्रदेश ये सब में पड़ता है। तो यहाँ का कट ऑफ एक सौ सात दशमलव पाँच गया था जनरल का, ओ बी सी का एक सौ छः दशमलव दो पाँच गया था। वेटिंग क्लियर होने के बाद ये और थोड़ा सा डिक्रीज किया है। ई डब्ल्यू एस का एक सौ एक दशमलव पाँच गया है कट ऑफ, एस सी का पंचानवे दशमलव पाँच गया है और एस टी का मात्र अड़सठ गया है कट ऑफ। तो इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं, एनालिसिस हमने किया है तो इससे पता चलता है कि आपके लिए एन आर वन है जो डेंजर जोन था पिछली बार, इसीलिए इसको रेड में रखा गया। एन आर टू सबसे सेफ जोन माना गया था पिछली बार, जो <clears throat> इस बार क्लियर किया गया है डी टी डिप्लोमा ट्रेनिंग का रिक्वायरमेंट उसके लिए। ये सारा जो एनालिसिस है वो इलेक्ट्रिकल वाले के लिए हम बता रहे हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं एस आर टू वाले के लिए, एस आर टू में जो है एस सी का सबसे सेफ जोन था और एस टी के लिए जो आपका सबसे सेफ है ई आर टू था, कोलकाता ये सब वाला रीजन। <clears throat> तो इस टाइप से आप लोग देख सकते हैं आपके लिए सबसे सेफ जोन कौन सा रह सकता है। तो चलिए और हम एनालिसिस करते हैं, ये जो सेफ जोन है आपके लिए कौन सा सेफ जोन रहेगा, ये डिपेंड करता है 2023 में जो अभी वैकेंसी आई है उसमें कहाँ कहाँ कितनी सीटें हैं, कितना पोस्ट हैं, ठीक ना, उसी पर डिपेंड करेगा कि आपके लिए कौन सा सेफ जोन रहेगा। आप किस, किस लेवल के हैं पढ़ने में, एवरेज स्टूडेंट हैं कि हाईएस्ट स्टूडेंट हैं, इस पर डिपेंड करेगा आपका। तो देखते हैं हम लोग 2023 में जो वैकेंसी आई उस पर नज़र डालते हैं। आप देख सकते हैं सबसे ज़्यादा वैकेंसी एन आर वन में आई है। एन आर वन में जनरल का कितना सीट है, तो जनरल का देख सकते हैं आप लोग सबसे ज़्यादा सीट है, ग्रीन इसको कर दिया गया है, 33 है। ओ बी सी का 15 है, सबसे ज़्यादा है। ई डब्ल्यू एस का हर रीजन की तुलना में एन आर वन में सबसे ज़्यादा वैकेंसी आई है। एस सी का 15 है। तो इस टाइप से आप लोग देख सकते हैं। एन आर टू में वैकेंसी डिटेल देख लेते हैं, जो एन आर टू के बंदे होंगे। एन आर टू में पाँच है जनरल का, ओ बी सी का दो है, ई डब्ल्यू एस का एक है, एस सी का चार है, एस टी का एक भी नहीं है। तो जो एस टी वाले कैंडिडेट है वो अपना ध्यान रखिएगा कि आप लोग जो कैटेगरी जहाँ जहाँ पोस्ट खाली हैं, वैकेंसी आई है, उसी रीजन में फिलअप करने का कोशिश करिएगा ताकि आपको S C, S T, W S, O B C का लाभ मिले। एन आर थ्री देख सकते हैं आप लोग, एन आर थ्री में उसके बाद सबसे ज़्यादा वैकेंसी नज़र आ रही है, जो कि यूपी वाला क्षेत्र आता है। यहाँ पच्चीस जनरल का है, पाँच ओ बी सी का है, चार हैं ई डब्ल्यू एस का, सात हैं एस सी का और एक है एस टी का। इसी टाइप से ई आर वन देख सकते हैं, E R one danger zone में था पिछली बार, इस बार देख सकते हैं इस बार कितनी वैकेंसी है ई आर वन पटना वाले रीजन में। तो ई आर वन में है पंद्रह, पंद्रह आपका हो गया जनरल का, ओ बी सी का आठ है और तीन है ई डब्ल्यू एस का, तीन है एस सी का, एक है एस टी का। ई आर टू, ये सारा डाटा आप लोग देख सकते हैं। N E R, N E R में भी उसी टाइप से वैकेंसी है, आठ दो एक एक, यानी सारे रीजन में इस बार वैकेंसी दे दिया गया है। S R one, S R one देख सकते हैं, एस आर वन में भी अच्छा खासा वैकेंसी है S R one, S R two में, जो कि साउथ में पड़ता है। सोलह उन्नीस जनरल का हो गया, ग्यारह नौ ओ बी सी का हो गया। और इसके बाद देख सकते हैं W R one, W R one में भी अच्छा खासा वैकेंसी है, ट्वेंटी थ्री वैकेंसी है जनरल के लिए और ओ बी सी के लिए दो हैं। और डब्ल्यू आर टू में देख सकते हैं, डब्ल्यू आर टू में भी ठीक ठाक वैकेंसी दिया गया है। ये सारा आप लोग एनालिसिस कर लीजिए, आप लोग को किस रीजन में डालना है। एक उड़ीसा प्रोजेक्ट चल रहा है पावर ग्रिड की तरफ से, यहाँ भी वैकेंसी दिया गया है, आपको उड़ीसा प्रोजेक्ट में ही लगाया जाएगा, इसमें सिलेक्शन होता है तो। और इसके बाद देख सकते हैं सी सी, सी सी मतलब हुआ कॉरपोरेट <clears throat> जो सेंटर है वहाँ का, दिल्ली गुड़गांव, ये कहीं से भी आपको उसी जगह पे आपको लोकेशन मिलेगा, जो कि बहुत ही अच्छा माना जाता है। यहाँ आपको दो दिन छुट्टी मिलेगी, शनिवार और संडे को। तो ये सारा एनालिसिस करने के बाद हम लोग मैप के थ्रू भी देखेंगे कि कौन सा रीजन आपके लिए अच्छा रहेगा। आगे चर्चा कर लेते हैं अपर एज लिमिट क्या है। तो आप सभी जानते हैं कि जनरल कैटेगरी के लिए ट्वेंटी सेवन ईयर रहती है, सत्ताईस साल, और ओबीसी के लिए तीन साल छूट दिया गया है, तो इसलिए आपको सत्ताईस से तीन तीस हो गया, तीस साल रहेगा। एस सी एस टी के लिए पाँच साल यानी बत्तीस साल हो गया, बत्तीस साल आपको। एक बार एक एक बात और ध्यान में रखिएगा, जो भी कैटेगरी से फॉर्म फिलअप कीजिएगा वो अपना O B C, S C, S T, W S में जो कैटेगरी है उसका फॉर्मेट मतलब जो सर्टिफिकेट हो बनवा लीजिएगा ऑनलाइन करने से पहले।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं यहाँ पर हायर टेक्निकल क्वालिफिकेशन, जो बीटेक, बीई, एमटेक ये सब किए हुए हैं वो लोग फॉर्म भर सकते हैं कि नहीं। वो लोग फॉर्म नहीं भर सकते हैं जो बीटेक किए हुए हैं या एमटेक किए हुए हैं। हायर डिग्री को पावर ग्रिड नहीं कंसीडर करता है। यदि आप बीटेक <clears throat> ये सब किए हुए हैं तो फॉर्म नहीं भरिएगा। यदि बाद में सिलेक्शन भी हो जाता है तो भी आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और वैसे कैंडिडेट जो डिप्लोमा के बाद बीटेक कंप्लीट कर लिए हैं वो भी फिलअप नहीं कीजिएगा फॉर्म। यदि आप छुपा लेते हैं बाद में पता चलती है तो आपको नौकरी भी ख़त्म हो जाएगी और जितना पैसा मतलब आपको पावर ग्रिड सैलरी दिया है सारा आपसे वसूल किया जाएगा। हाँ, वैसे कैंडिडेट फॉर्म फिलअप कर सकते हैं जो डिप्लोमा पास आउट हैं और बीटेक कर रहे हैं, जिनका बीटेक कंप्लीट नहीं हुआ है वो फॉर्म फिलअप ज़रूर कीजिएगा। यदि आपका सिलेक्शन होता है तो आपको कंसीडर किया जाएगा, बट बट बीटेक का डिग्री आपको वैलिड नहीं होगा, उसको कैंसिल करवाना पड़ेगा। अब इसका एग्ज़ाम पैटर्न देख लेते हैं। आप सभी जानते हैं पावर ग्रिड का जो डीटी का एग्ज़ाम पैटर्न होता है टोटल 170 क्वेश्चन का रहता है। 170 क्वेश्चन में 120 टेक्निकल से रहता है और 50 नॉन टेक से रहता है। तो <clears throat> और सारा है जो एक एक नंबर का रहता है। और नॉन टेक में आपका पूछा जाता है math, English, reasoning, GK. GK पिछली बार पूछा था, इस बार भी पूछ सकता है। और जो वैसे कैंडिडेट जो जॉब कर रहे हैं कहीं भी प्राइवेट या पीएसयू किसी अदर डिपार्टमेंट में है, सेल में है या रेलवे में है, कोई अदर डिपार्टमेंट में है, वो यदि पावर ग्रिड में आना चाहते हैं तो उनके लिए एनओसी नेसेसरी है। यदि आपके पास एनओसी नहीं मिलता है तो फॉर्म भरते हैं तो उसमें आप लोग ये नहीं शो कीजिएगा कि आप जॉब कर रहे हैं। डायरेक्ट जब ज्वाइनिंग कीजिएगा उस समय रिजाइन दे करके डायरेक्ट आप पावर ग्रिड ज्वाइन कर लीजिएगा। नेक्स्ट अब हम लोग देख लेते हैं मैप के थ्रू कि कौन सा सेफ जोन रहेगा। थोड़ा सा इसको समझने का कोशिश कीजिएगा आप सभी कि कौन सा सेफ जोन रहेगा। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं एन आर टू। तो एन आर टू में हो जाता है आपका, एन आर टू में आपका आता है जम्मू कश्मीर और लद्दाख का कुछ क्षेत्र आता है। तो एन आर टू और कुछ हिमाचल प्रदेश का भी क्षेत्र आता है। तो एन आर टू में कौन कौन <clears throat> वैसे कैंडिडेट डालेंगे जो कि हिमाचल प्रदेश से हैं, जम्मू कश्मीर लद्दाख से हैं, जनरली यही भरेंगे। <clears throat> नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं एन आर वन में। एन आर वन आपका दिल्ली क्षेत्र आता है, राजधानी हो गया भारत के, इसी के आसपास आपका लोकेशन रहेगा। ज़्यादातर राजस्थान दिया जाता है इसका लोकेशन। <clears throat> तो जो N R one form fill up करेंगे वो ध्यान रखिएगा कि यहाँ सबसे ज़्यादा वैकेंसी है तो सबसे ज़्यादा फॉर्म फिलअप भी होगा इस बार। और पिछला बार रेड जोन था तो हमको लगता है कि इस बार वहाँ रेड जोन नहीं, मतलब एवरेज स्टूडेंट का सिलेक्शन हो जाना चाहिए एन आर वन में। तो जो बिहार यूपी के बंदे हैं राजस्थान को जनरली कुछ ना तो कुछ डालेंगे ही। तो सबसे ज़्यादा वैकेंसी है तो वहाँ सबसे ज़्यादा वेटिंग लिस्ट भी निकलेगा, तो इसलिए जो एवरेज स्टूडेंट हैं वो एन आर वन डाल सकते हैं। N R three, N R three भी यूपी वाले हैं, यूपी वाला रीजन आता है तो इसलिए यूपी वाले जितने भी बंदे हैं अधिकतर एन आर थ्री ही डालेंगे। डालने का कोशिश कीजिएगा, जो एवरेज स्टूडेंट एन आर थ्री भी डाल सकते हैं, अच्छा खासा वैकेंसी है, आपका एन आर थ्री में सिलेक्शन ज़रूर हो जाएगा। ये भी सेफ जोन है, <clears throat> आराम से भर सकते हैं वैसे स्टूडेंट। अब इसके बाद हम लोग देख लेते हैं N R one, N R two, N R three हो गया। अब इसके बाद हम लोग देख लेते हैं ई वन, जो कि रेड जोन था पिछले बार। इस बार भी ये संभावना, ज़्यादातर संभावना है कि आपका रेड जोन में ही रहेगा। सबसे ज़्यादा कट ऑफ जाने का संभावना Patna board E E one, E R one में ही है। इसके बाद ई आर टू में आता है वेस्ट बंगाल, तो यहाँ भी फॉर्म जो बंगाली लोग रहेंगे बंगाल के वो ई टू में भरेंगे। बिहार वाले तो निश्चित रूप से ई, ई आर वन में भरेंगे। यूपी वाले आपके फॉर्म डालेंगे कहाँ, आपका एन आर थ्री में ही डालेंगे जो लखनऊ रीजन में आता है। और जो मतलब सिक्किम में सब वाला क्षेत्र हो गया एन ई आर, जो मतलब नॉर्थ ईस्ट रीजन हो गया, यहाँ जनरली कोई भी फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। जो मतलब इस बार पास आउट हुए हैं वो डाल दीजिए, उनके लिए सेफ जोन माना जाएगा। जो इक्कीस बाईस में पास आउट हो रहे हैं, जो बहुत ही समझिए कि एवरेज स्टूडेंट हैं और <clears throat> जिनको डर लग रहा है वो एन ई आर आपके लिए सेफ जोन रहेगा, आप डाल सकते हैं। अब इसके बाद हम लोग चर्चा कर लेते हैं सबसे मतलब मेन जोन डब्ल्यू आर वन और डब्ल्यू आर टू। तो डब्ल्यू आर वन आपका मतलब एवरेज में रह सकता है, यहाँ एवरेज वैकेंसी दिया है और एवरेज स्टूडेंट लोग यहाँ फिलअप कीजिए। जनरली बिहार यूपी वाले के तो कहीं भी भर सकते हैं फॉर्म, वो अपने अनुसार देख लीजिएगा। ऐसे सेफ आपके लिए डब्ल्यू आर वन और डब्ल्यू आर टू भी है, यहाँ भी अच्छा खासा वैकेंसी है, आप देख लीजिए कि कहाँ आपको डालना है। और आपके लोकेशन भी देख सकते हैं। जॉब करने के लिए तो पूरा इंडिया में आप कहीं भी कर सकते हैं, लेकिन आपके लिए अभी ज़रूरी क्या है, अभी नौकरी ज़रूरी है, जॉब लेना ज़रूरी है, तो इसलिए दूर भी डालिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। S R one, S R two तो जनरली साउथ वाले लोग आएंगे, साउथ वाले लोग तो नॉर्थ में जाएंगे नहीं क्योंकि इधर वैकेंसी है, तो जनरली आपको फाइट रहेगा S R one, S, S R two में रहेगा। तो ओवरव्यू ओवरऑल देखा जाए तो एक उड़ीसा प्रोजेक्ट चल रहा है जो जनरली उड़ीसा में लोकेशन रहेगा। एक सी सी है जो कि दिल्ली, चंड, हरियाणा ये सब में मतलब हेड क्वार्टर में आप रहिएगा।
तो जनरली मेरे अनुसार देखा जाए तो मतलब जितना भी डिटेल चर्चा करने के बाद आप सभी के बीच में हम यही कहना चाहेंगे, जिसका जो जो स्टेट है वो अपना उसी स्टेट में रीजन में डालिए। यदि जिनको डर लगता है कि मेरा नहीं इसमें फाइट वो मतलब बहुत ज़्यादा है, जैसे एन आर वन में ज़्यादा वैकेंसी है तो फाइट ज़्यादा होने का संभावना, लेकिन पिछला बार N R one red zone रह चुका है तो इस बार हो सकता है वैकेंसी वहाँ कम गिरे। अच्छे जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ था वो इस बार एन आर वन में नहीं डालें, तो इसलिए आप अपना देख लीजिए कहाँ डालना है। बाकी तो कहीं भी भारत के किसी भी कोने में रहिए, पावर ग्रिड का फैसिलिटी बहुत ही अच्छा है। कुछ कुछ वीडियो भी हम डालें हैं यूट्यूब पर, आप देख सकते हैं किस टाइप से फैसिलिटी दिया जा रहा है पावर ग्रिड का। और इसके बाद <clears throat> जो मेन पॉइंट है ऑनलाइन भरने से पहले ये देखिए, ये ओबीसी का परफॉर्मा हुआ जो आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, और ये OBC S C S T E W S का जो सर्टिफिकेट है वो बनवा लीजिएगा, उसके बाद आप लोग ऑनलाइन कर सकते हैं। और कुछ कुछ स्टूडेंट लोग का कुछ क्वेश्चन भी एक पूछा गया है कॉल करके, मैसेज करके, जो कि हम बता देते हैं। कुछ क्वेश्चन पूछा गया है, एक पूछे हैं जीके फिर पूछेगा क्या, बिल्कुल पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं, आप लोग जीके भी पढ़ते रहिए। पीजीआई PGCIL से अप्रेंटिस करने वाले फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, बिल्कुल डिप्लोमा जो कर चुके हैं वो फिलअप कर सकते हैं। हाँ, जो अप्रेंटिस किए हैं उनको कोई बेनिफिट नहीं होगा, बस बेनिफिट यही होगा कि आप ज्वाइन कीजिएगा पावर ग्रिड तो आपको काम करने का एक्सपीरियंस रहेगा। एक क्वेश्चन है, एली वाले डिप्लोमा एलिजिबल हैं, जो एली से लेटरल एंट्री से डिप्लोमा किए हैं वो इस पोस्ट पे फिलअप कर सकते हैं, बिल्कुल फिलअप कर सकते हैं। एली से जो लेटरल एंट्री से डिप्लोमा किए हैं फॉर्म फिलअप करिए। कलर ब्लाइंडनेस, जिनको सी बी है, कलर ब्लाइंडनेस है, वो फॉर्म फिलअप मत कीजिएगा। यदि आपका सिलेक्शन हो भी जाता है तो आपको मेडिकल में छांट दिया जाएगा। ए, एक और क्वेश्चन पूछा गया है, फॉर्म फिलअप के टाइम एनओसी का प्रॉब्लम, यदि एनओसी आपको नहीं मिल मिलता है तो वहाँ पे शो कर दीजिए कि हम गवर्नमेंट या जॉब नहीं करते हैं। जब ज्वाइन कीजिएगा तो उस समय रिजाइन दे दीजिएगा, कहानी ख़त्म। नेक्स्ट क्वेश्चन <clears throat> पूछा गया है, डिप्लोमा प्लस बीटेक अलाउ है? नहीं, डिप्लोमा प्लस यदि बीटेक कंप्लीट हो गया तो आप अलाउ नहीं हैं। और यदि सिर्फ डिप्लोमा बीटेक कंप्लीट नहीं हुआ है, यदि फर्स्ट सेकंड थर्ड ईयर में है, मतलब सेकंड थर्ड या फोर्थ कोई भी सेमेस्टर अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, तो आप फॉर्म फिलअप कर दीजिए। बस सिलेक्शन होने के पास आपका बीटेक का डिग्री जो है वो इनवैलिड हो जाएगा। आपको लिख के देना पड़ेगा कि हम बीटेक डिग्री का यूज नहीं करेंगे। एक और स्टूडेंट का क्वेश्चन पूछा गया कि सेमेस्टर में कैरी लग गया था थर्ड सेमेस्टर में, तो क्या हम फॉर्म फिलअप कर सकते हैं? बिल्कुल फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। यदि आप पास आउट हो गए हैं कैरी के साथ भी, सारा चीज़ में पास आउट हो गया, आपको डिग्री मिल गया है, सत्तर परसेंट मार्क्स, मतलब सत्तर परसेंट आपका मार्क्स हैं, तो आप पावर ग्रिड भर सकते हैं। दो जोन में अप्लाई कर सकते हैं, नहीं दो जोन में अप्लाई मत कीजिएगा, किसी एक जोन में ही आप सेलेक्ट कर लीजिए। ओवरव्यू दे दिए हैं, किसी एक जोन को सेलेक्ट कर लीजिए जो आपको अच्छा लगता है।
उसी जोन में भरिए। <clears throat> कौन सा सेफ़ जोन है, तो जनरली तो बता चुके हैं, सेफ़ जोन <clears throat> समझिए सारा सेफ़ जोन है, आपकी तैयारी के ऊपर डिपेंड करता है आप किस प्रकार से हैं पढ़ने में, क्योंकि आपके बारे में खुद आप ही जान सकते हैं आप कैसा है, एवरेज स्टूडेंट है कि टॉपर स्टूडेंट है कि डर लग रहा है, तो उस प्रकार से आप फॉर्म फिलअप कर दीजिएगा। हाँ, फॉर्म फिलअप कीजिएगा तो आप अपने <clears throat> friend लोग को मत बताइएगा कि हम इस जोन में भर रहे हैं या इस जोन में भर रहे हैं, क्योंकि आपको कंपटीशन उन्हीं लोगों से है, ना कि जनरल जो बीए ये सब किए हैं उनसे नहीं कंपटीशन है। काम क्या करना पड़ता है इसमें, तो पावर ग्रिड जनरली इलेक्ट्रिकल यदि डिपार्टमेंट में आप लोग आए हैं तो इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड आपको काम करना पड़ेगा। काम करना नहीं पड़ता, करवाना पड़ता है। हाँ, जब ज़रूरत पड़ेगी तो आपको भी हाथ लगाना पड़ेगा। ट्रेनिंग में कितना पैसा मिलता है, तो ये तो सारा, सारा चीज़ लिखा हुआ है स्टाइपेंड में। आपको सत्ताईस हज़ार पाँच सौ प्रति <clears throat> महीना दिया जाएगा ट्रेनिंग में, बारह महीने का ट्रेनिंग होता है। और <clears throat> training के बाद आपको पच्चीस हज़ार बेसिक दिया जाएगा और बहुत सारा फैसिलिटी है जो धीरे धीरे करके आपको बता दिया जाएगा। तो धन्यवाद, आज के लिए इतना ही।